खबर rewa से है, जहां राजनिवास सर्किट हाउस में आयोजित पत्रकार वार्ता में उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला ने rewa जिले और प्रदेश के विकास कार्यों पर पत्रकारों से संवाद किया। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि 3 अक्टूबर को अटल पार्क सिविल लाइन का भव्य लोकार्पण किया जाएगा। इस समारोह में प्रसिद्ध गायक कैलाश खेर अपने स्वर का जादू बिखेरेंगे। rewa को मिलने वाली हर उपलब्धि को हम सेलिब्रेट करते हैं। फ्लाईओवर तथा अटल पार्क की उपलब्धि को कैलाश खेर को मोहक गानों से सेलिब्रेट किया जाएगा। अटल पार्क के लोकार्पण को हम सब उत्सव के रूप में मनाएंगे। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में स्वास्थ्य विभाग में 30,000 स्वास्थ्य कर्मियों की भर्ती शीघ्र ही की जा रही है। इसमें 3,000 डॉक्टर शामिल हैं। पर्याप्त संख्या में डॉक्टर तथा पैरामेडिकल स्टाफ मिल जाने पर जिला मुख्यालय के अस्पतालों और सामुदायिक तथा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की व्यवस्थाएं बेहतर होंगी। सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में उत्कृष्ट उपचार सेवाओं का केंद्र बनता जा रहा है। यहाँ 3 गरीब महिलाओं का आयुष्मान कार्ड योजना से हृदय की बाईपास सर्जरी सफलतापूर्वक की गई है। मैंने इन महिलाओं से जब भेंट की तो उनके चेहरे के संतोष और कृतज्ञता के भाव झलक रहे थे। इस हॉस्पिटल में 150 से अधिक रोगियों की एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी हर माह होती है। अस्पताल में एक अतिरिक्त कैथ लैब मशीन शीघ्र ही उपलब्ध कराई जा रही है। कैंसर के उपचार के लिए 32 करोड़ रुपए की लागत से लिनेक और कैट स्कैन मशीनें मंजूर कर दी गई हैं। इससे कैंसर की जांच और उपचार की पूरी सुविधा rewa में हो जाएगी। पत्रकारों के प्रश्नों का उत्तर देते हुए उप मुख्यमंत्री ने कहा कि 23 अक्टूबर को रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव का आयोजन प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव rewa में कर रहे हैं। इससे rewa ही नहीं पूरे विंध्य में भारी मात्रा में औद्योगिक विकास के लिए निवेश होगा। rewa में फूड पार्क, IT park का भी शीघ्र निर्माण शुरू होगा। इसमें हजारों व्यक्तियों को रोजगार के अवसर मिलेंगे। एयरपोर्ट का भी शीघ्र शुभारंभ होने वाला है। rewa से भोपाल और इंदौर के साथ साथ हैदराबाद के लिए भी सीधी विमान सेवा के प्रयास किए जा रहे हैं। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि जिले में सिंचाई परियोजना के लिए 4000 करोड़ रुपए के टेंडर हाल ही में हुए हैं। बहुती नहर के लिए भी 1500 करोड़ रुपए मंजूर कर दिए जा रहे हैं। इससे जिले के सिंचाई का रकबा 3 लाख एकड़ से बढ़कर 9 लाख एकड़ हो जाएगा। जिले में तेजी से समृद्धि आई है। इस समृद्धि का लाभ तभी मिलेगा जब हम युवा पीढ़ी को नशे की गिरफ्त से बचा लें। नशीले पदार्थों के अवैध कारोबार पर पुलिस लगातार कार्यवाही कर रही है। साथ ही नशा मुक्ति के लिए जन जागरूकता अभियान आवश्यक है। नशा मुक्ति अभियान सफल होने पर ही भावी पीढ़ी विकास और सफलता के फल का स्वाद ले पाएगी। पत्रकार वार्ता में मुख्यमंत्री ने नवीन सर्किट हाउस निर्माण, 4 लेन बाईपास निर्माण, बेला सिलपरा रिंग रोड निर्माण के संबंध में भी जानकारी दी।
इस पत्रकार वार्ता में स्वागत करता हूं। rewa को एक नई सौगात 3 तारीख को मिलने जा रही है। लंबे समय से rewa में एक कमी हम लोग महसूस करते थे कि एक अच्छा पार्क सुसज्जित और व्यवस्थित, जहां पर हजारों की संख्या में लोग जा सकें, इसकी कमी है। और शहर के हृदय स्थल पे कोई इस प्रकार का स्थान विकसित होना चाहिए। आज वो समय आया है जब 3 अक्टूबर को सिविल लाइन, जहाँ पर 50 से ज़्यादा जर्जर भवन 70 साल से ज़्यादा पुराने थे, जहाँ पर रहने वाले भी खुश नहीं थे और सीलन और जर्जर भवनों के कारण उनके लिए नया आवास निर्मित करके और उस जगह को खाली करा के लगभग 10 एकड़ में एक पार्क का निर्माण हुआ है, जिसका नाम भारत रत्न पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम से करके अटल पार्क का उद्घाटन 3 अक्टूबर को हम लोग करने जा रहे हैं। और यह कार्यक्रम भव्य हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें आए, इसके लिए जो बहुत बड़े संगीतज्ञ हैं, गायक हैं, आदरणीय कैलाश खेर जी, वो रीवा पधार रहे हैं। और उनके उस क्योंकि लंबे समय से विंध्य महोत्सव के बाद फिर कोविड आ गया और भी कई परिस्थितियां निर्मित हुई, जिससे विंध्य महोत्सव के लेवल का कोई कार्यक्रम रीवा में अभी हुआ नहीं। तो कैलाश खेर जी के इस कार्यक्रम से जनरली हम लोग इस प्रकार के कार्यक्रम रीवा में करते हैं, जब कोई बड़ी उपलब्धि मिल जाती है उसको सेलिब्रेट करते हैं। आपको ध्यान होगा जब रीवा का बाईपास बना था तो राजू श्रीवास्तव जी को बुलाया था कि बहुत दिनों तक रीवा के लोग दुखी रहे तो अब दिल खोल के हंस सके, इसलिए राजू श्रीवास्तव को बुलाया था। और जब मुकुंदपुर में टाइगर सफारी का उद्घाटन किया था तो सवेरे मुख्यमंत्री ने टाइगर सफारी का उद्घाटन किया, रात में इंजीनियरिंग कॉलेज के मैदान में सोनू निगम का संगीत का बहुत बड़ा कार्यक्रम हुआ था विंध्य महोत्सव के अंतर्गत। ऐसे ही जब राज कपूर ऑडिटोरियम का उद्घाटन किया था तो एनसीसी ग्राउंड में ऐसा भी ये संगीत के कार्यक्रम हुए थे। तो हमेशा से ये रहा है कि जब रीवा को लंबे समय के इंतजार के बाद कोई ऐसी सौगात मिले जो रीवा के लोगों के आत्मा को, दिल को खुशी दे सके, तो सिर्फ उस कार्यक्रम का उद्घाटन बनना हो, उसके बाद उसका सेलिब्रेशन भी होना चाहिए। तो सिरमौर चौराहे में फ्लाईओवर का तीसरा लेग जो बन के तैयार हुआ, उससे लोगों में बड़ी प्रसन्नता है।
रीवा का एयरपोर्ट बन के तैयार हो गया है, उसको लेकर लोगों में बड़ी प्रसन्नता है, तो इसका सेलिब्रेशन होना चाहिए। और इसलिए कैलाश खेर जी को बुलाकर 2 घंटे का 3 घंटे का जो भी उनका कार्यक्रम होगा उसमें रीवा के लोग उनके संगीत से आनंद उठाएंगे, क्योंकि कैलाश खेर इतने बड़े कलाकार हैं कि जब राष्ट्रीय स्तर का कोई कार्यक्रम होता है, हम लोगों ने देखा है, तो फिर उस राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रम में जब महाकाल लोक का उद्घाटन हुआ था, आपको ध्यान होगा, जब प्रधानमंत्री जी उज्जैन आए थे तो उसमें संगीत का कार्यक्रम जो प्रस्तुतिकरण था वो कैलाश खेर जी का ही था। और ऐसे ही हर जगह जहाँ पर प्रधानमंत्री जी जाते हैं किसी विशेष आयोजन में, तो संगीत का कार्यक्रम उससे जो जुड़ा रहता है उसमें कैलाश खेर जी रहते हैं। तो वो रीवा पधार रहे हैं, ये हम सबके लिए बड़ी खुशी की बात है। तो आप सबके माध्यम से मैं चाहता हूँ कि ये कार्यक्रम ऐतिहासिक रूप से सफल हो। इसके लिए आप सबके माध्यम से लोगों के बात, जन जनता की बात पहुँचे और आने वाला समय रीवा का बहुत ही स्वर्णिम समय है, क्योंकि कई ऐसे काम रीवा में हो रहे हैं जिसका लंबे समय से इंतजार था और वो काम न होने से हमारा रीवा पिछड़ रहा था। ये बाण सागर का बांध की सिंचाई के नहरों का जाल बिछ जाने के बाद रीवा की तस्वीर बदली है। ये हम नहीं कहते हैं, पूरा प्रदेश कहता है कि रीवा बदला है। रीवा के विकास के मॉडल को का उदाहरण दिया जा रहा है। पिछले दिनों मुख्यमंत्री जी ने जब चाकघाट की सभा को जबलपुर से संबोधित किया तो उन्होंने भी कहा कि रीवा का विकास का एक मॉडल बन गया है और आने वाला समय भी हमारा बहुत अच्छा है, क्योंकि अभी तो 3 लाख एकड़ में सिंचाई का पानी पहुंचा है। ये 3 लाख एकड़ से 9 लाख एकड़ हो जाए, इसके लिए लगभग 4000 करोड़ रुपए टेंडर हो गए हैं, जो सीतापुर माइक्रो, हनुमना माइक्रो, बहुती कैनाल में 1400 करोड़ रुपए का स्वीकृति की योजना भारत सरकार गई है। आज मैं दिल्ली जा रहा हूँ, कल वहाँ के जल संसाधन मंत्री से मिलके और उसकी और पैरवी करूँगा कि जल्दी वो मंजूर हो जाए। 1500 करोड़ और, तो 4000 करोड़ का टेंडर हो गया, 1500 करोड़ का टेंडर और हो जाएगा तो रीवा जिले और मऊगंज जिले की 9 लाख एकड़ में सिंचाई का पानी पहुँचेगा। तो 3 लाख एकड़ का जब ये असर हुआ है रीवा का कि लोग कहने लगे कि रीवा विकास का मॉडल बन गया है, तो जब 9 लाख एकड़ में पानी पहुँचेगा तो रीवा की तस्वीर कैसी होगी। और इसलिए एक ओर विकास और दूसरी ओर युवा पीढ़ी को नशे से बचाना, इसके लिए पिछले दिनों मैंने पुलिस के अधिकारियों का और जिला प्रशासन के अधिकारियों के साथ एक संयुक्त बैठक की थी। कुछ दिन पहले पुलिस वालों के साथ किया था, इस बार संयुक्त बैठक किया है और उसमें हमने कहा है कि नशा का अवैध धंधा करने वाले कोरेक्स और ये तमाम तरह की चीज़ों का धंधा करने वालों के जखीरों को पकड़ना, अपराधियों को जेल भेजने का काम पुलिस करे और जो नशे के आगोश में आ गए हैं युवा पीढ़ी के लोग, उनको सुधारने का काम जिला प्रशासन करे।
उसके लिए सुधार केंद्र खोले जाएं और वहाँ पर उनको पहुँचाया जाए, उनका आइडेंटिफिकेशन हो, उनको सुधारा जाए। और हमारे पास ऐसे उदाहरण हैं कि 3-4 महीने यदि सुधार केंद्रों में ईमानदारी के साथ उनको सुधारने का काम किया जाए तो बच्चों को नशा छूट जाता है और फिर वो बहुत अच्छा जीवन जीने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इसलिए एक और विकास और दूसरी ओर इस विकास का फल स्वर्णिम भविष्य होगा। और उसके बाद 20 अक्टूबर के आसपास इसके उद्घाटन की तैयारी होगी। मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री जी ने सैद्धांतिक रूप से rewa के एयरपोर्ट के निर्माण होने पर प्रसन्नता भी व्यक्त की है और इसके लिए वर्चुअल लोकार्पण के लिए मैंने उनसे अनुरोध किया था। मुख्यमंत्री जी भी साथ में थे और उन्होंने अपनी सहमति दी है। डेट जल्दी फिक्स हो जाएगा। अभी हम दिल्ली जा रहे हैं तो वहाँ पर और भी फ्लाइटें rewa से शुरू हों, rewa से इंदौर, इंदौर से हैदराबाद, हैदराबाद से rewa, ऐसा एक सर्किट बन जाए। हमने कहा कि rewa भोपाल तो जो हमारी कमिटेड फ्लाइट है उड़ान में वो तो आ ही रही है, वो शुरुआत में शायद 19 सीटर या 26 सीटर से शुरू होगी, लेकिन 72 सीटर प्लेन यदि rewa से इंदौर और हैदराबाद और rewa ऐसा सर्किट बनेगा तो पूरा rewa साउथ से जुड़ जाएगा और इंदौर जाएगा तो वहाँ से दिल्ली और बम्बई से भी जुड़ जाएगा। तो अब हवाई अड्डे बन गया, अब हवाई जहाज़ कैसे चलाना है, कहाँ से चलाना है, इसके लिए हम दिल्ली जा रहे हैं तो उसके लिए भी हम काम करेंगे।
सर, ये बिजनेस कॉन्क्लेव मीट होने वाली है अपने यहाँ rewa में, क्या मानते कितना इन्वेस्टमेंट यहाँ आएगा और कितने रोजगार?
23 अक्टूबर को रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव जो डॉक्टर मोहन यादव जी मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में हो रही है, पिछले दिनों सागर में हुई है, अब 23 अक्टूबर को rewa में होगी, उसके बाद नवंबर में होगी होशंगाबाद में और फिर शहडोल में होगी। तो इसके बहुत अच्छे परिणाम मिल रहे हैं क्योंकि डिसेंट्रलाइज्ड जो इंडस्ट्री कॉन्क्लेव है वहाँ पर लोगों को ज़्यादा बेहतर तरीके से उस एरिया को समझने में का मौका मिलता है कि किस प्रकार के इंडस्ट्री लगाने का यहाँ पर स्कोप है और ज़मीन कितनी है और रॉ मटेरियल क्या है, मार्केट क्या है। तो हमारी कोशिश है कि दुनिया देश के लोगों को हम बताएंगे कि rewa से लगा हुआ यूपी का 25 करोड़ की आबादी वाला मार्केट है और यहाँ पर एग्रीकल्चर का प्रोड्यूस ऐसा है कि सिंचाई के कारण हमारा उत्पादन और उत्पादकता दोनों अब चरम पर पहुँचने वाली है, इसलिए आप फूड पार्क भी लगाइए। ये कॉलेज चौराहे में 60 करोड़ की लागत का हम IT park बना रहे हैं और यदि हमारा हवाई अड्डा हैदराबाद और इंदौर और इन सब से जुड़ेगा तो IT कंपनियों को भी हम इसी आधार पर बुलाएंगे कि आइए हमारे यहाँ IT companies वाले। तो 7 या 8 मंजिल का कॉलेज चौराहे पे बन रहा है, तो उसमें हम एरिया देंगे बड़ी बड़ी IT companies को, तो एक एक कंपनी हज़ार हज़ार लोगों को रोज़गार देती है। तो उसमें भी रोज़गार मिलेगा। और गारमेंट का आजकल बहुत चल रहा है गारमेंटिंग में कि पहले वो उस एरिया के लोगों को ट्रेनिंग कराते हैं सिलाई का और इस प्रकार की चीज़ों को, और फिर अपनी फैक्ट्रियाँ लगाते हैं। तो गारमेंटिंग के क्षेत्र में भी कई ऐसे सेक्टर हैं जहाँ पर जैसे हमने रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में जो सोलर प्लांट लगाया उसकी चर्चा पूरे देश में है। उसी प्रकार से अन्य सेक्टर में भी हम काम करके और उभर सकते हैं। तो ये रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव यहाँ पर औद्योगिक क्रांति लाने के लिए मील का पत्थर साबित होगी।
कौन उद्योग कहाँ लगेगा, इसके लिए ज़मीन चिन्हित की गई होगी, तो कितनी ज़मीन एक्वायर की गई?
करीब 300 से 400 एकड़ तो घुरेटा मऊगंज में है, ऐसे हनुमना के पास है, इधर ये
500 एकड़ 1500 एकड़ त्योंथर में।
घूमा कटरा, ज़मीन की कमी नहीं है हमारे यहाँ। 300 एकड़ का इंडस्ट्रियल एरिया हमारा गुड़ में है और बाकी रॉयल लैंड भी है। लैंड बैंक पर्याप्त है, जो जहाँ उंगली रख देगा उसको वहाँ पर ज़मीन दे दी जाएगी। ये हमारी नीति है।
एक फ्लाईओवर का।
बंधान स्कीम जो भारत सरकार की है, लगभग 150-150 करोड़ की वो प्रस्ताव दिल्ली में है। अब मैं दिल्ली में समय लेके और वहाँ पर केंद्रीय परिवहन मंत्री गडकरी जी से मिलकर उसको मंजूर करा लेंगे। सांसद जी को भी हमने बोला है, वो भी उस पर बातचीत उन्होंने की है। तो कुल मिला के इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित कोई भी काम, जैसे बेला से सिलपरा से बेला 4 लेन की सड़क 250 करोड़ की बन रही है। पहले एक कंपनी फेल हो गई, अब दूसरी कंपनी बना रही है, उस एक साल के अंदर वो बन जाना चाहिए। और ऐसे ही रीवा बाईपास 2 लेन से 4 लेन 450 करोड़ रुपए मंजूर हो गए हैं, उसके टेंडर हो गए हैं और नवंबर में उसका काम शुरू होगा। और तो पूरे रीवा के दोनों चारों तरफ रिंग बन जाएगी 4 लेन की। रतहरा से सिलपरा बना हुआ है, बाकी सारा 4 लेन बन जाएगा। तो चौतरफा विकास, इसी को चौतरफा विकास के मार्ग खुल जाते हैं जब किसी शहर के चारों ओर 4 लेन की रिंग रोड बन जाती है। तो उस दिशा में भी सारी मंजूरियां हो गई और काम शुरू होने वाला है।
स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर एक सवाल है मेरा कि आप स्वास्थ्य।
और आज मैं सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में सिर्फ इसलिए गया था कि 3 बहुत ही गरीब परिवार की महिलाओं का 2 दिन पहले बाईपास सर्जरी हुआ था, हार्ट का बाईपास सर्जरी, जिसमें एक बाईपास हुआ है, 2 ये वॉल्व रिप्लेसमेंट का, उसमें दोनों तीनों में हार्ट खोलना पड़ता है। कभी हम सोच सकते थे कि रीवा में कोई ऐसा अस्पताल सरकारी बन के तैयार होगा जहां पर बाईपास और <laughs> ओपन हार्ट सर्जरी का ऑपरेशन होगा। तो बहुत हम आगे बढ़े हैं स्वास्थ्य के क्षेत्र में, लेकिन मैं आपकी बात को इसलिए खारिज नहीं करता कि सुधार की लगातार संभावना है, तो उस पर हम लोग नज़र लगाए हुए हैं। उसके बाद हम सुपर स्पेशलिटी के पीछे जो 30 करोड़ की विस्तार का ब्लॉक बनने वाला है उसकी हमने पूछताछ की, क्योंकि 250 बेड का सुपर स्पेशलिटी बहुत छोटा पड़ रहा है। इसी से आप समझिए कि उसके प्रति भरोसा बढ़ रहा है, तभी तो लोग वहाँ पहुँच रहे हैं। तो 250 बेड का अस्पताल छोटा पड़ रहा है, तो उसको 400 बेड करने के लिए काम शुरू हो गया है। ऐसे ही कैंसर के लिए किसी मरीज को जाना पड़े तो लिनेक मशीन आती है जो 32 करोड़ की आती है, उसका rewa के लिए मंजूरी दे दी है और उसकी बिल्डिंग बन रही है। हर 10 दिन में हमने कहा हम आएंगे तो बिल्डिंग को जल्दी पूरा करो, मशीन लगाओ, जिससे कि जो जवाहरलाल नेहरू कैंसर अस्पताल में और टाटा अस्पताल में जो इलाज होता है वो यहाँ पर लोगों को मिल सके। पेट स्कैन लग रहा है, पेट स्कैन और लिनेक ये कैंसर के डायग्नोसिस के लिए और इलाज के लिए बहुत ही आधुनिक मशीनें हैं जिसके दम पर महानगरों में बड़े बड़े अस्पताल चलते हैं। वो चीज़ें हम यहाँ पर सुविधा लगा रहे हैं। एंजियोप्लास्टी इतनी ज़्यादा हो रही है हमारे यहाँ कि एक कैथ लैब मशीन और हमने ऑर्डर करवाया करीब 20 से 25 करोड़ का, वो भी rewa के सुपर स्पेशलिटी के लिए मंजूर हो गया है। तो आप की जो बात है, मैं हमेशा इस बात का पक्षधर हूँ कि लगातार इसमें हमको काम करना है। हमें जब तक हमारे ब्लॉक लेवल पर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र जिला अस्पताल के स्तर पर अपग्रेड नहीं हो जाते तब तक हमारा हेल्थ में काम अधूरा है। इसलिए उसको हम जिला अस्पताल के स्तर का बनाएंगे, जिससे हमारे जिला अस्पताल में भी ज़रूरत से ज़्यादा भीड़ ना हो। कोई जब ज़रूरत से ज़्यादा भीड़ होती है तो जो आप शिकायत कर रहे हैं उस प्रकार की शिकायतें आना शुरू हो जाती हैं। और इस दिशा में डॉक्टर मोहन यादव जी की सरकार, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार के साथ तालमेल बना के और हेल्थ पैरामीटर में मध्य प्रदेश को हिंदुस्तान का सबसे बेहतर राज्य बनाने का प्रयास कर रही है।
स्वास्थ्य से जुड़ा एक और सवाल था, rewa में एक लड़का है।
3 दिन पहले बात हुई है और भोपाल से CMHO को मैसेज आ गया है, उसको हम मेदांता पहुँचाएंगे और शायद साल भर में उसका 4-5 लाख रुपए का रेगुलर इलाज कराना पड़ेगा। जो बीमारी है उस बीमारी पे जब एम्स में पिछली बार भेजा गया था तो ये कहा गया था कि इनके इलाज के लिए 4 से 5 लाख रुपए हर महीने खर्च होगा, तो वो सारी व्यवस्थाएं जो होंगी वो हम लोग करेंगे।
प्रायः देखा जाता है।
स्वास्थ्य विभाग में सर जो है डॉक्टरों की कमी है।
डॉक्टर हैं, इसके लिए जो स्टैंडर्ड है, मानक है, उसको हमने इन पिछले 7-8 महीनों में मंत्रिमंडल से मंजूर कराने में सफलता प्राप्त की है। इसका मतलब यह है कि स्वास्थ्य विभाग में जब तक मानव संसाधन की कमी को हम दूर नहीं करेंगे तब तक हम हेल्थ की सुविधाओं को बेहतर नहीं बना पाएंगे।
सर्व सुविधायुक्त नेशनल हॉस्पिटल समान तिराहा rewa में अब कैंसर का सफल उपचार और ऑपरेशन की सुविधा उपलब्ध है। हमारे यहाँ मिल रहा है आयुष्मान भारत निरामय योजना का लाभ। आयुष्मान जन आरोग्य योजना के तहत सभी प्रकार के मेडिक्लेम की सुविधा उपलब्ध है। हमारे यहाँ लेजर कैंसर, अस्थि रोग, एंडोस्कोपी, लैप्रोस्कोपी एवं प्रसूति रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उपचार किया जाता है। कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अब rewa के नेशनल अस्पताल में उपलब्ध है। नेशनल हॉस्पिटल के संचालक डॉक्टर अखिलेश पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं। आयुष्मान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 पर या फिर संपर्क करें 7566831551 पर। हमारा पता है नेशनल हॉस्पिटल समान तिराहा rewa. संपर्क करें 07662359974 पर या फिर संपर्क करें 8602885990 पर।